नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम हल करने वाले हैं हमारी hindi की कार्यपत्रिका क्रम संख्या 108 ए, जो कि आपको मिली है 11 नवंबर को। कक्षा आपकी पांचवी है, जो भी आपका सेक्शन है आप यहाँ पर लिखेंगे। पाठ्य पुस्तक हमारी रिमझिम है, आप अच्छे से जानते हैं। swamikidadi पाठ यहाँ पर दिया गया है और इसी पाठ से संबंधित आपकी कार्यपत्रिका है। आइए देखते हैं यहाँ पर कौन कौन से प्रश्न आपसे पूछे गए हैं। विद्यार्थी का नाम, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। शिक्षक या शिक्षिका का नाम, यहाँ पर आपको अपने hindi के अध्यापक या hindi की अध्यापिका का नाम लिखना है। आइए देखते हैं। प्यारे बच्चों, हम सभी को कहानियाँ सुनना अच्छा लगता है और अगर कहानी दादा दादी या नाना नानी सुनाए तो और भी मज़ा आता है। तो प्यारे बच्चों, आप सभी ने कहानियाँ सुनी है अपने दादा दादी से, नाना नानी से, मम्मी पापा से, और कहानियाँ सुनना हमें कितना अच्छा लगता है। स्वामीनाथन को भी अपनी दादी के साथ सोना, उनसे कहानी सुनना और उनसे बहुत सारी बातें करना पसंद है। तो यहाँ पर कहानी में हमारे पास एक बच्चा है स्वामीनाथन, उसको अपनी दादी के साथ सोना, उससे कहानी सुनना और उनसे बहुत सारी बातें करना बहुत पसंद है। वे दोनों सोने से पहले क्या-क्या बातें करते हैं, कौन सी कहानी सुनते और सुनाते हैं, इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए अपनी किताब के पाठ तेरह swamikidadi को बोलकर पढ़ी। तो पाठ को आप अच्छे से पढ़ चुके हैं, आप इसको दोबारा से पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया है। आइए अब दिए गए वाक्यों को बोलकर पढ़ते हैं और खाली स्थानों को कहानी के अनुसार भरते हैं। तो यहाँ पर कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं जो कि हमारे पाठ से संबंधित हैं। अब ध्यान से हमें इन पंक्तियों को पढ़ना है और जो बीच-बीच में खाली स्थान छोड़ दिए गए हैं उनको हमें भरना है। आइए पढ़ते हैं इन पंक्तियों को और इन पंक्तियों को पूरा भी कर लेते हैं, क्योंकि पाठ आप अच्छे से पढ़ चुके हैं, पूरी कहानी आप अच्छे से समझ चुके हैं। तो बीच-बीच में जो खाली स्थान है उनको बड़ी आसानी से आप यहाँ पर भर सकते हैं। स्वामीनाथन की खाली स्थान अंधेरे गलियारे की बंद सी खाली स्थान में रहती थी। तो सोचिए स्वामीनाथन की किसकी बात हो रही है, दादी। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, दादी। स्वामीनाथन की दादी अंधेरे गलियारे की बंद सी कोठरी में रहती थी। पाठ हमने पढ़ा है ना, कहाँ पर रहती थी, बंद सी कोठरी में रहती थी। उनके सामान में पांच दरिया, तीन चादरें। तो यहाँ पर क्या आएगा, तीन चादरें, क्योंकि उनके पास बहुत ही कम सामान था, छोटी सी कोठरी में वो रहती थी। पांच तकियों वाला भारी भरकम बिस्तर, एक पटसन के रेसे का बक्सा और एक यहाँ पर दूसरा क्या आएगा, एक लकड़ी का छोटा बक्सा शामिल था। एक रात को सोने से पहले खालिस्तान अपनी दादी को राजम और खालिस्तान के बीच पहले दोस्ती और फिर दुश्मनी की कहानी सुनाई। तो सोने से पहले किसने सुनाई, स्वामी अपनी दादी को राजम और किसकी कहानी सुना रहा है, मणि के बीच की कहानी सुना रहा है।
एक रात को सोने से पहले यहाँ पर क्या आएगा? स्वामी अपनी दादी को राजम और मणि के बीच की पहले दोस्ती और फिर दुश्मनी की कहानी सुनाता है। तो पहले खाली स्थान में क्या भरेंगे हम यहाँ पर? स्वामी भरेंगे और यहाँ पर क्या भरेंगे? मणि। आगे बढ़ जाते हैं। जब स्वामी ने दादी को राजम के गणित के नंबरों की बात बताई तो दादी को भी दादाजी के अच्छे नंबर लेने की बात याद आ गई। दादी ने राजम को बताया कि खालिस्तान करने के कारण, तो दादाजी ने क्या किया था? एमए किया था। एमए करने के कारण दादाजी को क्या मिला था? सोने का मेडल भी मिला था। तो यहाँ पर क्या हम लिख देंगे? सोने का मेडल भी मिला था, जिसे उसकी बुआ ने गलवाकर, अब जो सोने का मेडल है उसको पिघलाकर, उसको गलाकर चार चूड़ियाँ बनवा ली थी। मामूली सी चार चूड़ियाँ, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? चार चूड़ियाँ बनवा ली। दादी का इस तरह अपनी कहानी सुनाना स्वामी को अच्छा नहीं लग रहा था। उसने दादी को बताया कि जब राजम छोटा था तो उसने एक शेर को मार गिराया था। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? शेर को मार गिराया था। उसने दादी को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर कोई भी खालिस्तान की कहानी पर विश्वास नहीं करेगा तो खालिस्तान उसे गोली मार देगा। उसने दादी को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर कोई भी उसकी, यहाँ पर क्या लिखेंगे? उस, उसकी कहानी पर विश्वास नहीं करेगा तो वह उसे गोली मार देगा। क्योंकि स्वामी को लग रहा था कि दादी राजम और मणि की कहानी पर विश्वास नहीं कर रही है और दादी को शायद यकीन नहीं है कि राजम ने शेर को मार गिराया था। तो यहाँ पर जो स्वामी है थोड़ा नाराज हो जाता है, छोटा बच्चा है, और वो कहता है कि उसकी कहानी पर कोई विश्वास नहीं करेगा तो वह उसे गोली मार देगा। दादी ने स्वामी को सोने से पहले राजा, और कौन से राजा की कहानी सुनाई याद कीजिए, हरिश्चंद्र की कहानी सुनाई, जिसे सुनते सुनते स्वामी और उसकी दादी दोनों ही सो गई। तो ये पाठ से कुछ पंक्तियाँ दी गई थी, बीच बीच में खाली स्थान थे जो हमारी समझ के आधार पर आधारित थे। तो बड़ी आसानी से हमने बीच बीच में खाली स्थानों को पूरा कर लिया है। अब पूरा करने के बाद दोबारा से इन पंक्तियों को आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। आइए आगे बढ़ जाते हैं और अगला जो हमारा प्रश्न है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं काल से संबंधित है। अब याद कीजिए पिछली कुछ कार्य पत्रिकाओं में हमने काल से संबंधित प्रश्नों को भी हल किया है। काल क्या होता है? समय होता है। और यहाँ पर काल कितने प्रकार का होता है? हमारा सबसे पहले भूतकाल होता है। जो काम भूतकाल में हो चुका है, पूरा हो चुका है, वो भूतकाल हो जाता है। जो अभी फ़िलहाल चल रहा है, इस समय हो रहा है, उसको वर्तमान काल कहते हैं। और जो भविष्य में होने वाला है उसे हम क्या कहते हैं? भविष्य काल होता है। तो अगर हम भूतकाल की पहचान करें तो काम कर चुके थे, कर चुका था, काम हो चुका था, इस तरह से हमारा वाक्य बनता है। और वर्तमान की बात करें तो काम हो रहा है, काम होता है, इस तरह से वाक्य बनते हैं। और भविष्य काल की बात करें तो यानी काम होगा, हो रहा होगा, इस तरह से हमारे वाक्य बनते हैं। तो यहाँ पर जो प्रश्न संख्या दो दिया गया है, दिए गए वाक्यों का काल का रूप पहचान कर रिक्त स्थान में भरिए। तो यहाँ पर कुछ वाक्य दिए गए हैं, हमें सही काल की पहचान करनी है कि भूतकाल में है, वर्तमान काल में है हमारा वाक्य या भविष्यत काल में है, और यहाँ पर हमें लिखना है।
स्वामी के दादा को मेडल मिला था, मिला था यानी कि मिल चुका है, और मिल चुका है यानी कि भूतकाल में काम हो चुका है। तो इसी प्रकार से बाकी के जो वाक्य हैं उनमें भी हमें काल की पहचान करनी है। राजम स्वामी का दोस्त है, दोस्त है यानी कि वर्तमान काल में भी है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? वर्तमान काल। दादी से कहानी सुनकर ही स्वामी सोएगा, सोएगा यानी कि भविष्य में सोएगा, तो ये हमारा क्या है? भविष्यत काल। तो इस तरह से हम इसका भी काल पहचान कर लिख देंगे। स्वामी की बुआ ने सोने की चूड़ियाँ बनवाई थी, यानी कि बनवा चुकी है, पूरा हो चुका है काम, तो ये हमारा क्या है? फिर से भूतकाल। इस तरीके से इन सभी वाक्यों का पहचान करना है आपने, कौन सा काल का प्रयोग किया गया है और यहाँ पर आपको लिखना है। और आगे आप अच्छे से जानते हैं ये हमारी क्या है, एक गतिविधि है जो आपको अनेक कार्यपत्रिकाओं में दी जाती है। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, आप अच्छे से समझ ही गए होंगे इसमें क्या करना है। चित्र में बहुत सारे व्यक्ति आपको दिखाई दे रहे हैं और अगर थोड़ा सा अंदाज़ा हम लगाते हैं, कल्पना करते हैं, तो हमें लगता है ये दादा दादी हैं और यहाँ पर ये मम्मी पापा लग रहे हैं और ये इनके बच्चे लग रहे हैं। पूरा का पूरा परिवार एक साथ बैठा हुआ है और कुछ ना कुछ बातें तो हो रही हैं। तो किस तरह की बातें हो रही हैं वो आपको सोचनी है और यहाँ पर इनका संवाद यानी कि बातचीत को लिखना है। यहाँ पर गतिविधि के बारे में आप पढ़ भी सकते हैं। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए, आपको क्या लगता है चित्र में दिख रहे लोग आपस में क्या बातें कर रहे होंगे? आपने अनुमान लगाना है, कल्पना करनी है और इनकी बातचीत और संवाद को जोर जोर से बोलकर आपने अपनी कॉपी में लिखना है। तो सभी बच्चे इस गतिविधि को पूरा कर लेंगे और साथ में आपके माता पिता के लिए भी सुझाव दिए जाते हैं। रात को सोने से पहले कुछ पल अपने बच्चों के साथ बातें कीजिए और बातचीत के माध्यम से उनके मन की बातें जानने का प्रयास कीजिए। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी बच्चे अपने माता पिता से रात को सोने से पहले कोई ना कोई कहानी सुनते होंगे या अपने दिन की बातें करते होंगे या कुछ ना कुछ आप साझा करते होंगे और आपके मम्मी पापा भी आपसे बहुत सारी बातें करते होंगे। अगर आप नहीं करते हैं तो सोने से पहले आप अपने मम्मी पापा से बहुत सारे सवाल पूछ सकते हैं, अपने दिनचर्या के बारे में बात कर सकते हैं, स्कूल में क्या हुआ, क्या आपको अच्छा लगता है, क्या आपको अच्छा नहीं लगता, ढेर सारी बातें आप कर सकते हैं। इस तरीके से आपके रिश्ते भी मजबूत होते हैं और आपको अच्छा भी लगता है। तो बच्चों, आपको कार्यपत्रिका मज़ेदार लगी ने? अब बताइए कि आज आपने क्या नया सीखा। तो आज हमने swamikidadi पाठ से कुछ पंक्तियों को पूरा किया और साथ में काल के बारे में कुछ वाक्यों की पहचान की। कोविड नाइन्टीन के दौरान आप अच्छे से जानते हैं, अपने हाथों को साबुन और पानी से नियमित रूप से धोना है, बाहर जाते समय मास्क लगाना है, खुद भी सुरक्षित रहना है और सभी को सुरक्षित रखना है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई कार्यपत्रिकाओं के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, खुश होकर अभ्यास करते रहिए। meribhashahindibhasha परिवार के साथ जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।